असलाम अलेकम डियर स्टूडेंट्स इस कोस्टन में भी हमने डिफरेंशल्स को यूज करते हुए दी वाई ओवर डी एक्स और इसी तरह डी एक्स ओवर डी वाई फाइंड आउट करना है तो आएए देखते हैं इसमें गिवन कोई एन है x to raise power 4 plus x square is equal to x y square तो यहाँ पर हम लिखते हैं टेकिंग डिफरेंशल अन बोज साइड तो दोना तरफ हम d apply कर देते हैं d of x to raise power 4 plus y square इसी तरह d of x y square तो यहाँ पर क्योंकि दो टरम्स एड़ हो रही हैं तो इंडिविजुली दोनों के साथ डिफरेंशल आजेगा डिफरेंशल आफ एक्स तरह 4 plus डिफरेंशल आफ वाई स्केर इसी तरह यहाँ पर दो टरम्स प्रोड़क्ट हो रही हैं तो जब दो टरम्स प्रोड़क्ट हो रही होती हैं तो प्रोड़क्ट रूल लगता है तो प्रोड़क्ट रूल के मताभिक 1st term as it is डिफरेंशल आफ सेकंड यानि कि 1st को हम छोड देंगे सेकंड का डिफरेंशल लेंगे प्लस सेकंड छोड देंगे डिफरेंशल आफ फरस्ट लेंगे इसको याद इस तरह राख सकते हैं कि एक वकत में एक ही काम हो सकता है प्रोडक्ट है तो जिस तरह बालिंग और बैटिंग हो तो आप एक वकत में या बालिंग का सकते हैं या बैटिंग का सकते हैं तो यह example अगर हम जयान में रखें तो X as it is आएगा आपने बालिंग छोड़के बैटिंग की यहां पर 2Y 2-1 पावर रूल ला गया तो शुरू में और टू में एक माइनस फिर Y का डिफरेंशल डी वाई इस एक्वल टू X यहां पर भी हम तो शुरू में लेकर आएंगे और Y की पावर में से 2-1 यानि के Y स्केर था तो पावर शुरू में आई और पावर में एक माइनस तो आगे फिर Y का पावर छोड़ के डिफरेंशल डी वाई बन गया इसी तरह यहां पर हम Y स्केर डी एक्स एड़ एज इस लिखते हैंगे अब यहां पर सिंप्लिफाई करते हैं इसको 4X क्यूब डी एक्स अब देखते हैं आपर हमारे पास इस पूरी कोईयन में दो टरम्स ऐसी हैं जिसमें डी एक्स इन्वालव है यह फिर्स टरम है और यह राइट साइड पर Y स्केर डी एक्स तो डी एक्स वाली टरम्स को हम आईसोलेट करते हैं यह वाली डी एक्स वाली टरम इधर आएगी तो इसका साइन चेंज हो जाएगा माइनस Y स्केर डी एक्स is equal to, यह वारी टाम as it is, इधर ही रहेगी 2xy dy यह dy वारी टाम हम equality के उस साइट पर लेके जाएंगे तो minus 2y dy हो जाएगा, अब देखें इन दो टाम मेंसे अगर हम dx कामल ले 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 तो हमारे पास आएगा 4x q minus y के dx आजेगा इसी तरह यहाँ पर इन दो टाम मेंसे 2xy minus 2y कामल ले तो आजेगा dy अब देखें, अब हमने दो values find out करनी है dx over dy dx over dy find out करना है तो dx यह dy equality के इस तरफ आके divide हो जाएगा, is equal to इन दो टाम्स को अगर हम लिखें यहाँ पर तो 2 common भी ले सकते हैं 2y अगर हम कामल ले ले तो bracket में आजेगा x minus 1 over में यह वाली टाम क्योंकि अदर multiply हो रही है तो इदर आके divide हो जाएगी 4x cube minus y square तो इस तरह dx over dy find out हो गया, इसी तरह अगर हम इसको reciprocate करें, या अगर हम यहाँ से लिखने की कोशिश करें तो dy है, dx उदर जाके divide हो जाएगा dy over dx हमारे पास आजाएगा 4x cube minus y square over में 2y into x minus 1 तो इस question में भी हमने differential को use करते हुए dy over dx को find out कर लिया next lecture में हम next question को solve करेंगे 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 करेंगे